देखिए, इस वक्त की एक बड़ी खबर आपको हम बताने जा रहे हैं। खबर जो है वो gopalganj सदर सीट के उपचुनाव से संबंधित है। दरअसल भाजपा की तरफ से उनके प्रत्याशी कुसुम सिंह के नाम का ऐलान हो चुका है, तो दूसरी तरफ महागठबंधन में ये सीट राजद को गया और राजद में एक एक्सपेरिमेंट किया गया है, एक नया तरह का प्रयोग है। gopalganj सीट जो है वो दे दिया गया है वैश्य समाज के मोहन गुप्ता को। लेकिन इस वक्त की जो बड़ी खबर आपको हम बताने जा रहे हैं वो ये है कि हमने आपको पहले भी बताया था कि AIMIM यानी ओवैसी की जो पार्टी है वो बिहार में विस्तार कर रही है। आपको याद होगा कि 2020 के विधानसभा चुनाव में भी ओवैसी की पार्टी ने अपना किस्मत आजमाया था, जिनमें 5 सीटें जो किशनगंज का इलाका है, सीमांचल का इलाका है, वहां जीतने में सफल हुई थी। तो gopalganj से प्रत्याशी का नाम जो है वो अख्तरुल इमाम, जो अमनौर से विधायक हैं, AIMIM के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्होंने इसे जारी कर दिया है। जी हाँ, आ, सोशल मीडिया पर अख्तरुल इमाम ने ये बातें साझा किया है। उन्होंने लिखा है कि gopalganj विधानसभा 101 उपचुनाव में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की पार्टी AIMIM ने अपना नेता और पूर्व मुखिया व दानिश ट्रैवलर्स एंड ट्रेडर्स के मालिक जनाब अब्दुल सलाम उर्फ असलम साहेब को उम्मीदवार बनाया है। AIMIM से gopalganj विधानसभा 101 के प्रत्याशी बनाए गए हैं। तो AIMIM ने अपने प्रत्याशी का नाम जो है, उनका नाम जो असलम बताया जा रहा है और वो दानिश ट्रैवलर्स एंड ट्रेडर्स के ओनर हैं, यानी मालिक हैं। तो और पूर्व में मुखिया भी रह चुके हैं उसी इलाके से, उसी क्षेत्र से, gopalganj विधानसभा के ही किसी पंचायत से वो मुखिया का चुनाव भी लड़े हैं और जीते हैं। तो आ, जनाब अब्दुल सलाम जो हैं उनको AIMIM ने टिकट थमाया है और ये एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट विधानसभा चुनाव, उपचुनाव जो हो रहा है gopalganj में, उसे लेकर माना जा रहा है। कारण यह है कि करीब साठ हजार के आसपास, पचपन से साठ हजार के बीच में वो आंकड़ा है जो काउंटिंग है वो मुस्लिम समाज का है। और ये वोट अगर टूटता है तो कहीं ना कहीं राजद को एक बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ जा सकता है। आपको बता दें कि आ, gopalganj सीट से करीब करीब पचपन साठ हजार वैसे वोटर्स भी हैं और चालीस से पैंतालीस हजार यादव वोटर्स भी हैं। ये तीनों अगर लामबंद होकर, गोलबंद होकर एक तरफा राजद को वोट गिराते हैं तो राजद जो है वो इस चुनाव में सफलता प्राप्त कर सकती है। लेकिन एक तरफ जहां साधु यादव की पत्नी आज नामांकन की है बसपा के टिकट पर, तो वहीं असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM ने भी अपना प्रत्याशी का नाम जो है वो जारी कर दिया है, जिसके बाद अब मुस्लिम वोट में कितना सेंध लग सकता है, कितनी सेंधमारी हो सकती है, इस पर नज़र सबकी बनी रहेगी। आपको याद होगा कि पिछले विधानसभा चुनाव में यानी 2020 के विधानसभा चुनाव में करीब करीब बिहार के 12 ऐसे सीट रहे थे जहां पर ओवैसी की पार्टी ने प्रत्यक्ष रूप से डायरेक्टली आप कह सकते हैं नुकसान पहुंचाया था तेजस्वी यादव की पार्टी राजद को। इसमें पांच सीटों पर AIMIM को सफलता मिली थी और अन्य सीटों पर वो राजद के प्रत्याशियों को हराने में, क्योंकि वोट जो है वो तेजस्वी यादव का ही कटेगा, वो राजद का ही कटेगा, तो ऐसे में ये एक बड़ी चुनौती अब राजद के सामने है। हालांकि दूसरा पक्ष ये भी है कि मोहन गुप्ता के आने से जो वैश्य वोटर हैं वो राजद के साथ जुड़ेंगे। जो भी हो, ये चुनाव बेहद दिलचस्प हो चुका है, कांटे की टक्कर है और हमारी नज़र यानी the Bihar top की नज़र इस पर बनी हुई है। आप बने रहिए हमारे साथ। शुक्रिया।